हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? shobha ki rasoi and vlog में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले ले लेते हैं सोया बड़ी और उसको पानी डाल के हम भिगोने के लिए रख देंगे। आधे घंटे में हमारी बड़ियाँ भीग के तैयार हो जाएँगी। ये देखिए, बड़ियाँ हमारी भीग के तैयार हो चुकी हैं और इसका पूरा पानी हमने निचोड़ लेना है। बड़ियों का सारा पानी हमने निचोड़ लिया है। ये देखिए, अब हम अच्छे से इसकी बाइंडिंग कर लेंगे। नमक डाल दिया मैंने, लाल मिर्च पाउडर डाल दी है और डाल देंगे मैदा। इससे अच्छे से बाइंडिंग करेंगे तो हमारा जब हम इसको भूनेंगे तो तेल बहुत ही कम लगने वाला है, वरना तेल बहुत ज़्यादा सोख लेती है बढ़िया। तो इसको हमने भून लेना है। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको सुनहरा होने तक भून लेंगे। ये देखिए, बढ़िया हमारी भुन चुकी हैं, इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और अब फिर से हमने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल लेना है। थोड़ा सा लहसुन डालेंगे और डालेंगे खड़े मसाले। अच्छे से इनको भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं मोटी कटी हुई प्याज। एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है। अच्छे से इसको भून लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे मिर्च और शिमला मिर्च। थोड़ी देर तक इसको चला लेंगे इस तरह से। ये लीजिए, अभी इसमें सोया सॉस डलेगा, दो चम्मच और डलेगा टोमेटो केचप। इस तरह से इसको चला लेंगे थोड़ी देर और डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी। ये लीजिए, अभी हम इसमें नमक डाल देते हैं थोड़ा सा और उसके बाद हम अपनी बड़िया इसमें डाल के इसको थोड़ी देर तक चला लेंगे। ये लीजिए, थोड़ी देर को इसको इस तरह से चला लीजिए। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए आने वाली ऐसी वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.